दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम इंडियन आर्मी की फिजिकल की तैयारी करने वाले हैं। दोस्तों, यदि आप Running करते हो, Running करते दौरान आप सभी की सांस फूलती है तो उसके कुछ reasons, क्यों फूलती है सांसें और कैसे हम ठीक करें सांस फूलने की समस्या। दोस्तों, यदि आप हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो आज ही सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा नए नए वीडियोज़ के लिए। दोस्तों, हम बात करते हैं वार्म अप। यदि आप Running से पहले वार्म अप नहीं कर रहे हैं तो बहुत ही गलत कर रहे हैं आप। Running से पहले हमें वार्म अप कर लेना चाहिए, जो कि हमें एथलीट सिखाते हैं। एथलीट्स चाहे उसेन बोल्ट हो या मिल्खा सिंह हो, सभी Running से पहले वार्म अप जरूर करते हैं, तो हमें उनसे सीखना चाहिए। ये हमारे श्वास लेने की प्रक्रिया को मजबूत करता है। दोस्तों, सेकेंड हम बात करते हैं लॉन्ग ब्रीथिंग। यदि हम सही तरीके से ब्रीथिंग नहीं करते हैं तो भी इसका एक रीज़न हो सकता है, जो कि आपकी सांस फूलने का। दोस्तों, यदि आपकी सांस फूलती है तो एक लॉन्ग ब्रीथिंग आप सभी को करनी चाहिए और सही तरीके से ब्रीथिंग आप सभी को करनी चाहिए। आप कैसे सीख सकते हैं? वीडियोस आप वॉच कर सकते हैं एथलीट्स के, वो किस प्रकार श्वास लेते हैं सही ढंग से। सेकंड थर्ड हम बात करते हैं वाटर ड्रिंक। यदि आप Running करने से पहले थोड़ा भी पानी पीते हैं तो आप सभी की सांस फूलने का कारण बन सकता है पानी। दोस्तों, क्योंकि हमें Running से पहले पानी नहीं पीना, पाँच या दस मिनट पहले, उससे पहले हम आधे या एक घंटे पहले हम पानी पी सकते हैं। फोर्थ बात, यदि आप टी या कॉफ़ी पीकर Running करते हैं तो इसका एक मेन रीज़न है कि आप सभी की सांस फूलती है, इसलिए आप सभी को Running करने से पहले चाय या कॉफ़ी पीकर Running नहीं करनी चाहिए। उसके बाद आप सभी की सांस नहीं फूलेगी जिनको ये प्रॉब्लम है। फिफ्थ हम बात करते हैं लॉन्ग Running. यदि आप लॉन्ग Running नहीं करते तो आप सभी को लॉन्ग Running शुरू कर देनी चाहिए, जैसे five kilometre, two kilometre, three kilometre. इससे आप सभी की श्वास लेने की प्रक्रिया मजबूत हो जाएगी और सही ढंग से आप श्वास लेने लगोगे और सही तरीके से पैर स्टेप्स आप सभी के जमने लगेंगे, जिससे कारण सांस लेने की प्रक्रिया आप सभी की सही हो जाएगी। सिक्स्थ हम बात करते हैं ऑयली डाइट्स। यदि आप ऑयली डाइट का सेवन करते हैं तो गलत, आप सभी को बंद करना पड़ेगा और ऑयल कम करना होगा। सेवेंथ हम बात करते हैं टोबैको और ड्रग्स। यदि आप ड्रग्स या टोबैको या तंबाकू सेवन करते हैं तो आप सभी की सांस फूलना एक आम बात है। जो टोबैको या सिगरेट या गुटखा खाते हैं उन सभी को सांस फूलने की समस्या ज़्यादा ही होती है। आप इंडियन आर्मी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इन सभी को इग्नोर करना होगा। दोस्तों, एट बात करते हैं सप्लीमेंट।
यदि आप सही तरीके की सप्लीमेंट नहीं लेते तो इसका भी एक मेन रीज़न हो सकता है आपकी सांस फूलना। इसलिए आपको एक अच्छा प्रोटीन या सप्लीमेंट एस्टेरॉयड आप सभी को लेना चाहिए। नाइन्थ हम बात करते हैं सेक्स। यदि आप हैंड वर्कआउट या उस हैंड वर्कआउट या सेक्सुअल संबंधित कुछ कार्य करते हैं जिससे आप सभी की बॉडी तो रिलैक्स होती है पर एक सांस फूलने की समस्या आ जाती है, इसलिए आपको हाथों को कंट्रोल में रखना है। दोस्तों टेंथ बात करते हैं, हमें स्पोर्ट्स में रुचि देनी चाहिए, जैसे वॉलीबॉल, फुटबॉल, बैडमिंटन आदि ऐसे गेम्स जो कि हमारे एथलीट्स Running तो करते ही है, उसके साथ साथ थोड़े स्पोर्ट्स भी खेलते हैं, जिसके कारण उनकी श्वास की जो प्रक्रिया है मजबूत होती है और सही तरीके से उनको एनर्जेटिक फील होता है। इसलिए हमें स्पोर्ट्स पर भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए Running के साथ साथ, तो आप सभी की Running बेस्ट हो जाएगी। दोस्तों हम फूड कौन कौन सा लें। दोस्तों यदि आप इंडियन आर्मी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी की सांस फूल रही है तो ये सभी फूड आप सभी को सेवन करने चाहिए। किशमिश, मूंग की दाल और चने। मूंग की दाल और चने और किशमिश आप सभी को रात को भिगो कर रख देने हैं, सुबह निचोड़ कर उसे खा लेना है। और किशमिश का पानी भी आप सभी को पीना है और भेड़ का दूध आप सभी को पीना है, नहीं तो बकरी का दूध पीते हो तो भी बेस्ट। जो हमारे एथलीट्स हैं वो बकरी का दूध पीते हैं ज़्यादा करके, जो Running करते हैं उन वो सभी बकरी का दूध बेस्ट माना जाता है। दोस्तों आपको सांस फूलने की ज़्यादा ही समस्या है तो आप सभी को योगा करना चाहिए, जैसे कि अनुलोम विलोम, भुजा आसन, सूर्य नमस्कार, कपालभाति और सुखासन, जो कि रामदेव बाबा के वीडियो आप वॉच करके सीख सकते हो। दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अपने सभी मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा जो इंडियन आर्मी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Thank you for watching our video. जय हिंद, जय भारत।